मझिआंव से संवाददाता अमित कुमार की रिपोर्ट। मझिआंव गढ़वा प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत बड़े पैमाने पर 10 दिनों से अवैध बालू का उठाव, स्थानीय प्रशासन सहित आला अधिकारी मौन। मझिआंव मुख्यालय से महज दो से तीन किलोमीटर की दूरी पर सुंडीपुर मुख्य पथ के बगल गहेड़ी क्रेशर कॉलेज रोड एवं बोड़ीखाड़ महुरान में बड़े पैमाने पर तीन से चार बालू डंपिंग यार्ड बनाकर पिछले दस दिनों से बिना रोक टोक के अवैध बालू का कारोबार किया जा रहा है। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार शाम होते ही इन बालू डंपिंग यार्डों एवं आसपास ट्रकों एवं बालू लाने वाले ट्रैक्टरों का आवागमन शुरू हो जाता है और पूरी रात सरकारी खदान के जैसा कोयल एवं बाकी नदी से ट्रैक्टरों के माध्यम से बालू खनन कर इन तीन डंपिंग यार्डों में लाए जाते हैं और जेसीबी मशीन के माध्यम से प्रतिदिन लगभग 15 से 20 ट्रक भरकर उत्तर प्रदेश में भेजे जा रहे हैं। बताया जाता है कि बालू माफियाओं द्वारा बाहरी बालू घाटों से ट्रक चालकों को चालान उपलब्ध कराया जाता है और प्रत्येक ट्रक से एक ट्रक बालू का कीमत 30 से पैंतीस हजार रुपये लिए जाते हैं और उत्तर प्रदेश में इस बालू की कीमत लगभग एक लाख रुपए प्रति ट्रक हो जाती है। मझिआंव में इस तरह खुलेआम बड़े पैमाने पर बालू के अवैध कारोबार होने से स्थानीय लोगों में प्रशासन के खिलाफ आक्रोश होने के साथ साथ आश्चर्य भी लग रहा है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि एक तरफ पीएम आवास निर्माण में ट्रैक्टर चालक यह कहकर बालू नहीं ला रहे हैं कि प्रशासन पकड़ लेगी और दूसरी तरफ प्रशासन की नाक के नीचे बड़े पैमाने पर खुलेआम बेखौफ होकर बालू का कारोबार किया जा रहा है। इस संबंध में अंचला अधिकारी रामजी प्रसाद गुप्ता ने बताया कि बड़े लोगों का खबर आप लोग कहाँ छापते हैं, खबर लिखिए, जरूर कार्रवाई होगी। सीओ ने दो बालू लदा ट्रक पकड़ा, 18 घंटे बाद छोड़ा। मझिआंव अंचल पदाधिकारी रामजी प्रसाद गुप्ता द्वारा शुक्रवार को देर शाम दो बालू लदा ट्रक पुराने अस्पताल के समीप पकड़ा गया और मझिआंव थाना को सुपुर्द कर दिया गया। इस संबंध में अंचल कार्यालय द्वारा थाना को लिखित रूप में कहा गया कि अवैध बालू लदा ट्रक पकड़ा गया है और शनिवार को उक्त बालू लदे ट्रक को छोड़ने के लिए पुनः एक लिखित पत्र थाना को भेजा गया कि बालू वैध है, इसलिए इसे छोड़ा जाता है। इस संबंध में जानकारी प्राप्त करने के लिए जब सीओ से मोबाइल फोन पर संपर्क की गई तो उनके द्वारा बताया गया कि ऑफिस आएंगे तो पूछिएगा। इधर ट्रक को जब्त करने के लगभग 18 घंटे बाद छोड़ देने के बारे में मझिआंव बाजार के लोगों में तरह तरह की चर्चाएं जोरों पर हैं। रोहित की रसोई की मसाले अब आपकी रसोई में शुद्धता और स्वाद के साथ सभी प्रकार के मसाले और खड़ा मसालों के संग्रह अच्छे मार्जिन के लिए हमारे उत्पादों का डिस्ट्रीब्यूटर बने।